हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel study with Poonam Jator के साथ। तो कल की वीडियो में हमने मंडी जो डिस्ट्रिक्ट थी उसकी दो रियासतें पढ़ी थी पुराने टाइम पे, सुकेत रियासत और मण्डी रियासत, जिसमें हमने कल सुकेत रियासत को कंप्लीट किया था। तो आज हम पढ़ेंगे मण्डी रियासत के बारे में। किसके बारे में पढ़ेंगे हम? मण्डी रियासत के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मण्डी रियासत के बारे में। तो सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि मंडी जो रियासत है उसकी स्थापना किसने और कब की थी। तो मण्डी रियासत की स्थापना जो है सुकेत रियासत के राजा साहूसेन के छोटे भाई जो बाहूसेन ने की थी। और कब की थी? एक हज़ार ईस्वी में। किसने करी थी मण्डी रियासत की स्थापना? सुकेत रियासत के जो राजा साहूसेन थे उसके छोटे भाई बाहूसेन ने मण्डी रियासत की स्थापना की थी। क्यों की थी? क्योंकि बाहूसेन और साहूसेन के बीच में अच्छे संबंध नहीं थे, जिस कारण से बाहूसेन ने सुकेत रियासत को छोड़ के कुल्लू में मण्डी रियासत की नींव रखी। ठीक है, और बाहूसेन ने क्या किया था? हाट में राजधानी स्थापित की थी। हाट ये कुल्लू में पड़ता है, हाट। ठीक है, क्योंकि साहूसेन और बाहूसेन के बीच में अच्छी नहीं बनती थी तो उन्होंने एक ने मण्डी रियासत की स्थापना कर दी, एक ने सुकेत रियासत की स्थापना करी। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं बाणसेन की। बाणसेन जो थे उन्होंने क्या किया था? बाणसेन की जो ग्यारहवीं पीढ़ी के राजा करंजन सेन थे, जो बारह सौ सत्तर अठहत्तर ईस्वी के आसपास मंगलोर युद्ध में कुल्लू के राजा द्वारा हराए गए थे, उन्होंने क्या किया था? अपनी राजधानी मंडी होली में अपनी राजधानी स्थापित की थी। और उन्होंने पराशर जो झील है, पराशर झील मंडी में है, उसके आसपास पराशर मंदिर का निर्माण करवाया था। बाणसेन के पुत्र कल्याण सेन मंडी शहर के आसपास बटाहुली में राजधानी स्थापित की थी। जो बाणसेन के पुत्र थे कल्याण सेन, उन्होंने क्या किया था? मंडी शहर के आसपास बटाहुली में वहाँ की राजधानी को स्थानांतरित कर दिया था। ठीक है, नेक्स्ट आती है हमारी अजबर सेन। अजबर सेन उसका शासनकाल था पंद्रह सौ सत्ताईस से पंद्रह सौ चौवन। तो अजबर सॉरी अजबर सेन नहीं है, अजबर सेन पंद्रह सौ सत्ताईस में जो मंडी के राजा बने थे और अजबर सेन पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में ही उन्होंने मंडी शहर की स्थापना की और अपनी राजधानी भी कहाँ पे स्थानांतरित की थी? मंडी में ही बनाई थी। भूतनाथ मंदिर का निर्माण अजबर सेन ने करवाया। अजबर सेन की जो रानी थी सुल्ताना देवी, उन्होंने मंडी में त्रिलोकीनाथ मंदिर बनवाया था। भूतनाथ मंदिर, त्रिलोकीनाथ मंदिर किसने बनवाया था? भूतनाथ मंदिर बनवाया था अजबर सेन ने और त्रिलोकीनाथ मंदिर बनाया था अजबर सेन की रानी ने, सुल्ताना देवी ने ये बनाया था। और ये दोनों मंदिर कहाँ पे स्थित है? मंडी में। और पुराने टाइम पे कहाँ पे थे? मण्डी रियासत में स्थापित थे। ठीक है, और मंडी शहर का नाम मांडव्य ऋषि के नाम पे पड़ा था। मांडव्य ऋषि के नाम पर मंडी शहर का नाम पड़ा था। और पंद्रह सौ चौंतीस ईस्वी में अजबर सेन की क्या होगी? मृत्यु हो गई थी। ठीक है, आगे आते हैं हमारे कुछ तीन जो ये राजा हैं ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके बारे में हम कुछ भी नहीं पढ़ेंगे, बस इनका शासनकाल पढ़ेंगे। साहिब सेन पंद्रह सौ चौवन से पंद्रह सौ पचहत्तर तक राजा था। नारायण सेन पंद्रह सौ पचहत्तर से उन्नीस सौ पंद्रह सौ पचानवे तक राजा था। हरि सेन सोलह सौ तेईस तक राजा था। आगे आता है हमारा सूरज सेन। सूरज सेन का शासनकाल था सोलह सौ सैंतीस से सोलह सौ चौंसठ तक। सूरज सेन ने क्या करवाया था? कमलाहरगढ़ किला बनवाया था उन्होंने। कम दमादम महल का भी उन्होंने निर्माण करवाया था। सूरज सेन के जो सूरज सेन थे, अठारह पुत्रों की मृत्यु के बाद उन्होंने क्या किया था? माधो राय की चांदी की प्रतिमा बनाई थी और उसे 16 अप्रैल और 1648 को उन्हें स्थापित करवाया था। और मंडी में जो शिव मेला लगता है, शिवरात्रि का मेला लगता है, वहाँ पे जो रथ यात्रा होती है वो भी उसी टाइम से आरंभ मानी जाती है। क्योंकि इस दिन क्या हुआ था, सर्वप्रथम मंडी में जो शिवरात्रि का माधो राय का रथ की शोभा क्या करवाया था, शोभा यात्रा निकाली थी। किस दिन निकाली? जब माधो राय की चांदी की जो प्रतिमा है वो स्थापित की जा रही थी, सोलह मार्च उन्नीस सोलह सौ अड़तालीस को स्थापित की जा रही थी, उसी से ही उसी दिन से वहाँ की जो शिवरात्रि है वो मनाई जाती है और वहाँ पे रथ यात्रा निकाली जाती है, माधो राय के रथ की यात्रा निकाली जाती है। सूरज सेन ने माधोराव को मण्डी रियासत का कुल देवता बनाया। ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि किस राजा ने माधो राय माधो राय को मण्डी रियासत का कुल देवता बनाया? किसने बनाया? सूरज सेन ने, और उन्हें गद्दी पर बिठाया। ठीक है, अगला अगला है हमारा श्याम सेन। सोलह सौ चौंसठ से सोलह सौ सेवेंटी नाइन तक इनका शासनकाल था। इन्होंने क्या कराया था? काली मंदिर का निर्माण करवाया था, जो तारण यहाँ पे है हमारा, ये मिसप्रिंट हो गया है। उन्होंने काली मंदिर का निर्माण करवाया था, तारनाधार में करवाया था। ये तारनाधार तारनाधार में करवाया था, यहाँ पे मिसप्रिंट हो गया है। तारनाधार में इन्होंने काली मंदिर का निर्माण करवाया था। किसने करवाया था? श्याम सेन ने। अगला आता है हमारा सिद्ध सेन। सिद्ध सेन सोलह सौ चौरासी से इनका शासनकाल था और सत्रह सौ सत्ताईस तक इनका शासनकाल था। इनके शासनकाल में जो गुरु गोविंद सिंह थे वो मंडी आए थे और इन्होंने सरकपुर किला बनवाया था सोलह सौ पचानवे में। और इन्होंने और क्या क्या बनवाया था? सिद्ध गणेश मंदिर बनवाया था, त्रिलोकनाथ पंचवक्त्र मंदिर बनवाया था, सिद्ध जापला मंदिर बनवाया था इन्होंने। कौन कौन से मंदिर बनवाए थे? गणेश मंदिर बनवाया था, त्रिलोकनाथ मंदिर बनवाया था, जापला मंदिर बनवाया था इन्होंने। कहाँ पे बनवाए थे? मंडी में बनवाए थे। और इनके टाइम में ही गुरु गोविंद सिंह मंडी आए थे और इन्होंने सरक सरकपुर किला बनवाया था। अगला है हमारा शमशेर सेन, इनका जो शासनकाल था सत्रह सौ सत्ताईस से सत्रह सौ इक्यासी। सुरमा सेन सत्रह सौ इक्यासी से सत्रह सौ अट्ठासी। ईश्वरी सेन, इनका शासनकाल था सत्रह सौ अट्ठासी से अठारह सौ छब्बीस तक। अगला आता है हमारा जालिम सेन अठारह सौ छब्बीस से अठारह सौ उनतालीस। बलवीर सेन अठारह सौ एट्टी नाइन। इनके बारे में कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं हैं, इसलिए हम इनको नहीं पढ़ेंगे। अगले आते हैं हमारे पास विजय सेन। विजय सेन का शासनकाल था उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस उन्नीस सौ नहीं, सॉरी, अठारह सौ इक्यावन से उन्नीस सौ दो तक इनका शासनकाल था। तो अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में इन्होंने अंग्रेज़ों का साथ दिया था, जिसके उपलक्ष्य पर अंग्रेज़ों ने इनको अठारह सौ चौंसठ में क्या किया, ग्यारह तोपों की सलामी दी थी। किसने दी थी? अंग्रेज़ों ने इनको ग्यारह तोपों की सलामी दी थी। किसको दी थी? विजय सेन को। क्यों दी थी? क्योंकि उन्होंने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेज़ों की मदद की थी। लॉर्ड माओ अठारह सौ इकहत्तर में मंडी आए। सर हेनरी डेविस अठारह सौ चौहत्तर में मंडी की यात्रा की, ठीक है। और जो ये विजय सेन थे, विजय सेन ने 1870 में दिल्ली दरबार में भाग लिया था। यहाँ पे विजय सेन ने, राजा विजय सेन ने क्या किया था, 1870 में दिल्ली दरबार में भाग लिया और उस, और उसकी याद में जो है उन्होंने क्या करा, 1878 में ब्यास तट पर, ब्यास तट पर क्या किया था, विक्टोरिया सस्पेंशन ब्रिज बनवाया था उन्होंने। विक्टोरिया सस्पेंशन ब्रिज बनवाया था 1878 में। किसकी याद में? दिल्ली दरबार में उन्होंने भाग लिया था 1870 में, उसकी याद में उन्होंने 1878 में ब्यास तट पर विक्टोरिया सस्पेंशन ब्रिज का निर्माण करवाया था। और उन्होंने क्या करवाया था, ऊहद नदी पर उन्होंने अठारह सौ इक्यासी में सस्पेंशन पुल का निर्माण करवाया था। किसका? सस्पेंशन पुल का निर्माण कब करवाया था? अठारह सौ इक्यासी में। और विक्टोरिया सस्पेंशन ब्रिज का निर्माण करवाया था अठारह सौ अठहत्तर में। किसने करवाया था? राजा विजय सेन ने, ठीक है। और किस नदी पे बनवाया था सस्पेंशन पुल? ऊहल नदी पर। और ब्यास नदी के तट, तट पर क्या बनाया था? विक्टोरिया सस्पेंशन ब्रिज बनवाया था। आगे है हमारा 1901 में पादा जीवानंद। पादा जीवानंद को जोधपुर में बुलाकर वजीर नियुक्त किया गया था और उन्हें राय बहादुर की उपाधि दी गई थी। पादा जीवानंद को जोधपुर बुलाकर उन्हें वजीर नियुक्त किया गया था और उन्हें क्या दिया गया था? राय बहादुर की उपाधि दी गई थी। किसको? पादा जीवानंद को, ठीक है। विजय सेन की 1902 में मृत्यु हो गई थी। कब हो गई थी विजय सेन की मृत्यु? 1902 में। लॉर्ड एल्गिन 1899 में मंडी की यात्रा की। लॉर्ड एल्गिन ने कहाँ की यात्रा की? अठारह सौ निन्यानवे में मंडी की यात्रा की। और 1906 में राजा लाजपत राय मंडी आए थे। कौन आए थे? लाला लाजपत राय कब मंडी आए थे? 1906 में आए थे, ठीक है। अगला है हमारा भवानी सेन। भवानी सेन का शासनकाल था 1903 से 1912, ठीक है। और उसके बाद हमारा राजा आता है जोगेंद्र सेन। जोगेंद्र सेन 1913 से 1948 तक राजा रहा है और उनका शासनकाल था, वो एक अंतिम शासक थे, मण्डी रियासत के अंतिम शासक थे। और राजा जोगेंद्र सिंह को नाइटहुड यानी के सी एस आई की उपाधि दी गई थी। किसकी? नाइटहुड की उनको उपाधि दी गई थी। किसको? जोगेंद्र सेन को। और उसके बाद क्या हुआ, 1948 में क्या हुआ था? 1948 के बाद जो था सुकेत और जो मण्डी रियासत है उनको क्या कर लिया था, विलय कर लिया था उनका, और उनको एक ज़िले के रूप में उनका गठन किया। कौन सा जिला था वो? मंडी जिला। मंडी जिला बनाया गया 1948 के बाद इनको। 15 अप्रैल 1948 को इन दोनों का विलय हुआ और इनको एक अलग ज़िले के रूप में एक साथ विलय किया गया इन दोनों का। तो आज हमने क्या पढ़ा? आज हमने मण्डी रियासत के बारे में पढ़ा। मण्डी रियासत की स्थापना बाहूसेन ने करी थी। कब? 1000 ईस्वी में करी थी। उन्होंने राजधानी कहाँ स्थापित की थी? हाट कुल्लू में। उसके बाद बाणसेन आए। बाणसेन ने भियोली राजधानी बनाई। उन्होंने पराशर मंदिर का निर्माण करवाया। अजवर सेन आए, उसके बाद उन्होंने मंडी शहर की स्थापना करी और उसे ही अपनी राजधानी स्थापित किया। भूतनाथ मंदिर का निर्माण करवाया, त्रिलोकीनाथ मंदिर का निर्माण करवाया। उसके बाद आता है सूरज सेन हमारे पास, श्याम सेन आता है, काली मंदिर का निर्माण करवाया था। सिद्ध सेन आते हैं हमारे, विजय सेन आते हैं। उसके बाद जोगेंद्र सेन क्या है, यहाँ के अंतिम शासक है। बाहु सेन क्या थे, यहाँ के संस्थापक थे इस रियासत के, और अंतिम शासक कौन थे, जोगेंद्र सेन। और उसके बाद क्या हुआ था, 15 अप्रैल 1948 को इनका मण्डी रियासत और सुकेत रियासत को जोड़ के एक मंडी डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट बनाई गई। ओके, आई होप आपको ये वीडियो यूजफुल लगी। अगर वीडियो यूजफुल लगी तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल पे जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दे। Thanks for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।